हेलो, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? होप you आप सब ठीक होंगे। और आज मैं करने जा रही हूँ आपके साथ अपना डीप क्लीनिंग हाउस रूटीन, किस तरह से मैं घर की सफाई करती हूँ। ये डीप क्लीनिंग मैं वीक में या टेन डेज में करती हूँ, शायद आप भी ऐसे ही करते होंगे। वैसे तो घर में डस्टिंग, झाड़ू पोछा रेगुलर होता है, बट डीप क्लीनिंग का मतलब होता है कि स्लैब से ऊपर का तक का पूछना, कोनों वगैरह से एक एक जाली वगैरह को अच्छे से सफाई करना, और कपड़े वगैरह होते हैं उनको अच्छे से प्रेस वगैरह करके सभी अलमारी को अच्छे से जचाना। तो यही मेरे मतलब से डीप क्लीनिंग होती है। जैसे कि हम दीपावली के ऊपर करते हैं उसी की तरह से मैं यहाँ फिफ्टीन डेज़, टेन डेज़ या सेवन डेज़ में कर लेती हूँ, तब भी टाइम मिलता है। शायद मैं ज़्यादा कर तो फिफ्टीन या टेन डेज़ में तो करती ही करती हूँ, क्योंकि मैं जॉइंट फैमिली में रहती हूँ तो अक्सर कई बार टाइम नहीं मिलता, तो फिफ्टीन डेज़ भी चले जाते हैं। और आप सभी को पता है जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो वैसे तो रेगुलर सफाई होती है, अगर सफाई अच्छे से नहीं भी करेंगे तो पता है कितना ज़्यादा गंदगी हो जाती है, बट टाइम नहीं मिलता तो फिफ्टीन डे टेन डेज में इस तरह से जैसे कि तस्वीर वगैरह होती है उनको अच्छे से क्लीन किया जाता है। तो यहाँ पर मैं सूखे कपड़े से सभी चीज़ों को पोंछ रही हूँ, थोड़ी बहुत धूल मिट्टी आ जाती है। वैसे तो हमारा जो अंदर का घर है बिल्कुल बंद है, शीशे लगे हुए हैं, तो अंदर इतना डस्ट फिर भी बहुत ज़्यादा डस्ट आ ही जाता है। बाहर हमारा जो घर है वो बिल्कुल ओपन है, तो वहाँ पर तो बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी आती है, लेकिन अंदर की तरफ थोड़ा कम आता है। फिर भी छोटे-छोटे धूल के कण इतने ज़्यादा जमा हो जाते हैं स्लैब के ऊपर, तस्वीरों के ऊपर और जहाँ पर भी। तो इन चीज़ों को मैं सबसे पहले एक अच्छे कपड़े से पोंछ रही हूँ, उसके बाद स्लैब की सफाई कर रही हूँ। और फिर मैं जितने भी जाले वगैरह होते हैं, कोनों में लगे होते हैं, अलमारी के नीचे लगे होते हैं, उन सभी चीज़ों को अच्छे से पोंछ दूँगी। तो आप देख सकते हैं कि हम हमने इस तरह से अलमारियाँ दीवार में लगा रखी है, लेकिन अभी इनको वुडन का काम नहीं करवाया है, यानी फर्नीचर नहीं करवाया है। जल्दी ही करवा लेंगे, कभी होगा। जैसे कि सभी को पता है कि मिडिल क्लास फैमिली में हर कुछ देखकर चलना पड़ता है, और हम जॉइंट फैमिली में रहते हैं यहाँ पर तो और भी ज़्यादा सब कुछ देखकर ही चलना पड़ता है। तो यहाँ पर मैं अलमारी को साफ़ करने के बाद अच्छे से लगा दी है, जहाँ से चीज़ ली थी वहाँ से लगा दी है। और दो बच्चे हैं, जैसे कि ये मेरा रूम है, अभी मैं फ़िलहाल इसी में सोती हूँ। वैसे मैं अपना रूम टूर ज़रूर करवाऊँगी, फ़िलहाल मेरा ये रूम है नहीं, मैं ऊपर रहती हूँ, गाँव में है तो चौबारा बोलते हैं जिसको, जहाँ पर हम रहते हैं वहाँ पर है मेरा, जहाँ पर डबल बेड, ड्रेसिंग वगैरह मेरा सारा सामान वहीं पर है। बट इस अलमारी में मैं सब कुछ ऐसे ही लगाए रखती हूँ। मुझे हर चीज़ों को एक जगह पर रखे रहना, अस्त व्यस्त चीज़ें गंदी लगती है, इसलिए मैं सभी चीज़ों को उठा कर रख रही हूँ, क्योंकि बच्चे होते हैं, सॉक्स वगैरह होती है सर्दी के मौसम में, विंटर के भी बहुत ज़्यादा क्लोथ हो जाते हैं तो इधर उधर कर ही देते हैं। तो मैं यहाँ पर रख रही हूँ अपना ट्राईपोड डालकर, क्योंकि मेरा ट्राईपोड ही ख़राब हो गया है।
तो इसको मैं एक साइड में रख दूँगी क्योंकि इधर उधर दिखाई देता है तो अच्छा नहीं लगता मुझे। एक भी चीज़ मुझे, सब चीज़ें मेंटेन रहे, जहाँ पर रखी होती है वहीं पर रखी रहे तो थोड़ा सा अच्छा लगता है अगर। तो इसी तरह का मेरा मतलब वो है कि इधर उधर चीज़ें मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। और थोड़ी सी सॉक्स वगैरह बच्चों ने इधर उधर कर रखी थी तो मैंने उनको पेयर में करके रख दिया है और मैं सोच रही हूँ उनके लिए मुझे एक दो वो बकेट्स टोकरियाँ लेनी है, उसके अंदर डाल कर रख दूँगी ताकि इजी रहे बच्चों के लिए भी और मेरे लिए भी। धोने के बाद सीधा उसमें रख दे, इधर उधर घूमे नहीं, क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, उनके लिए अलग से टोकरी होनी चाहिए। वैसे तो हमारे पास दो या तीन है, लेकिन जॉइंट फैमिली है तो वो दीदी के कमरे में रखी हुई है और मैंने अपनी बेटी के कपड़े रख रखे हैं एक बड़ी में। तो अब मैं दो और लेके आने की सोच रही हूँ ताकि मैं अपने दोनों बच्चों की सॉक्स वगैरह रख लूँ और एक मैं मेरे छोटे मोटे मेरी सामान रख लूँ, जैसे अंडर गारमेंट्स वगैरह जो मेरे होते हैं वो, ताकि इजी रहे सब कुछ। और ये है न्यू ईयर का मेरे बेटे ने कार्ड बनाया था और यहीं पर लगा दिया, क्योंकि बच्चे होते हैं कि मम्मी हम अपने रूम में लगाएँगे। मैंने बोला कोई बात नहीं, बच्चे का मन रखने के लिए लगा दिया, क्या होता है थोड़ा बच्चे मन खुश हो जाएँगे। और यहाँ पर मेरी कुछ तस्वीर फ़ोटो हैं, एक तो मदर्स डे का है बेटे के साथ, एक मेरा बेटा जब एक एक साल का हुआ था वो है, और ये एक छोटा सा पोट है, फ्लावर पॉट, और उसके बाद एक साइड में हस्बैंड का है और उसके जो कंपनी की तरफ से मिला था। तो ये छोटी सी ही तस्वीरें हैं, बिल्कुल छोटा सा रूम है, बहुत बड़े बड़े रूम नहीं है, बिल्कुल छोटा सा रूम है। और ये सिंगल बेड है और आप देख सकते हैं इस बेड के ऊपर हमने गर्म चादर कंबल बिछा रखा, क्योंकि दो तीन से सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है, दो तीन दिन से इतनी ज़्यादा सर्दी हो रही है कि बहुत ज़्यादा ठंडक सी लगती है। जो गद्दे होते हैं गर्मियों में अक्सर गर्म रहते हैं और सर्दियों में बहुत ज़्यादा ठंडे होते हैं। तो मैंने सोचा, मैं हमने वैसे सारे घर में जितनी भी चारपाई वगैरह हैं, जितने भी बेड वगैरह हैं, सबके ऊपर गल गर्म कंबल ही बिछा रखे हैं ताकि सर्दी न लगे। बट मैंने जो अपने इस बेड के ऊपर अभी दो या तीन दिन पहले ही बिछाया है, क्योंकि सर्दी काफ़ी हो रही थी और छोटा बच्चा है, यानी मेरी बेबी एक साल की है, तो इसलिए ताकि उसको सर्दी न लगे। इस तरह से मैं इसे मेंटेन कर देती हूँ रोज़ाना झाड़ने के बाद, और इस तरह से इसे लगा देती हूँ जैसे कि चादर हो, ये ठस से मस नहीं होती क्योंकि कंबल होते हैं वो काफ़ी हैवी होते हैं तो वो इधर उधर नहीं खिसकते, चादर वैसे भी खिसक जाती है। और आजकल सर्दी हो रही है तो एक ब्लैंकेट भी हमेशा यहीं पर रहता है ताकि मेरी बेटी दिन में सोए, हम भी कभी दिन में लेटे तो ब्लैंकेट में तो भाई ज़रूर होता है, तो यहाँ पर ही मैं अपना ब्लैंकेट रख देती हूँ।
तो इस तरह से मैंने अपनी चादर को भी सही कर दिया है और ये रूम मेरा ऑलमोस्ट हो चुका है। बस इसकी जो विंडो है उसकी क्लीनिंग करनी रह रही है और सारा हो चुका है। मैंने जाले वगैरह भी उतार दिए थे। तो ये सिंपल सा था मेरा रूम और इसकी क्लीनिंग हो चुकी है। आप दूसरे रूम में करेंगे। और इसी रूम में मेरे इस साइड में जो विंडो है, इस साइड में दो बॉक्स पेटी कह सकते हैं या हम बक्से बोलते हैं, सब अलग अलग लैंग्वेज में बोलते हैं, आप जो भी बोलते हैं वो ठीक है, लेकिन हम इन्हें बक्से बोलते हैं, संदूक बोलते हैं।
तो बेड के।
तो एक मेरी सास की है और एक मेरी है। तो दोनों में हमारे कपड़े हैं, पहनने के नहीं हैं, लेने देने के होते हैं, वो एक्स्ट्रा कपड़े होते हैं वो है, क्योंकि पहनने के अलमारी में हैं और वैसे हैवी साड़ी वगैरह जो साड़ी होती हैं वो सारी बेड में रखी हुई हैं और जो भी हैवी सूट वगैरह हैं वो भी बेड में ही रखी हुई हैं। तो ये थी दोनों की संदूक और उनके ऊपर हमने छोटे छोटे थोड़े थोड़े मैट से बिछा रखे हैं जो कि गंदे होते हैं, तो उसके बाद हम इसे वॉश कर देते हैं। और अभी मैं विंडो की क्लीनिंग कर रही हूँ क्योंकि इसके ऊपर जो ग्लास होता है उसको काफ़ी मतलब डस्ट लग जाता है। वैसे तो डस्टिंग रेगुलर होती है, बट विंडो को खोल कर ये फिफ्टीन डे या टेन डे जब डीप क्लीनिंग होती है हाउस की तभी की जाती है, यूँ नहीं कि रेगुलर। कोई भी नहीं करता होगा रेगुलर तो, क्योंकि बाहर से जो जाली होती है वो तो हम साफ़ कर देते हैं, बट ऐसे खोलने के बाद भी बहुत सारा डस्ट निकलता है, कोनों वगैरह में जाले वगैरह लगी जा, जाते हैं। तो इस तरह से मैं यहाँ पर खिड़की की सफाई कर रही हूँ और उसके बाद मैं इसे क्लोज कर दूँगी। और जो कर्टेन्स होते हैं उसके ऊपर जो भी डंडे लगे होते हैं उनको भी पूछ देते हैं, क्योंकि वहाँ पर भी काफ़ी डस्ट आ जाता है, या ट्यूब लाइट होती है वहाँ पर भी काफ़ी डस्ट लग जाता है। तो इन चीज़ों को इस तरह से मैं पूछ लूँगी यहाँ पर। तो इसी तरह से मैं करती हूँ अपने घर की डीप क्लीनिंग। और ये डीप क्लीनिंग हमारी वीकली या फिफ्टीन डेज में एक बार होती ही रहती है। तो इस तरह से मैंने कर दी है अपनी खिड़की की भी सफाई। और आपको इस साइड में काला रंग का बैग दिखाई दे रहा है, इसमें मैं मेरे हस्बैंड के कपड़े रख रखे हैं, क्योंकि जो मेरी अलमीरा है वो ऊपर है और तो यहाँ पर उसके आने जाने के कपड़े हैं, इधर उधर जाते हैं वो वाले। वैसे रेगुलर के कपड़े उसकी उस सामने जो अलमीरा साफ़ कर रही थी उसमें रखे हुए हैं ऑफिस के तो। और ये कहीं जाते हैं इधर उधर सर्दियों के थोड़े बहुत, काफ़ी बड़ा बैग है तो उसमें मैंने वो डाल रखे हैं ताकि बहुत सारे कपड़े अलमीरा में बिखरे हुए अच्छे नहीं लगते। तो ये बैग है, इसमें है, कभी जाते हैं तो प्रेस करके, वैसे मैंने सभी प्रेस करके रखे हुए हैं, कभी जाते हैं तो एक बार और प्रेस करके और पहन के चले जाते हैं और फिर वो उस करके इसी में रख देती हूँ ताकि ईजी रहे और गंदगी भी न लगे। तो इस तरह से मैंने कर दी है अपने रूम की सफाई। और ये प्रेस दिखाई दे रही है तो यहाँ पर बैठकर मैं प्रेस करती हूँ अपने कपड़ों पर। जब भी हमें आयरन या प्रेस करनी होती है तो यहीं पर बैठकर कर लेते हैं। और अब मैं इसको बिल्कुल झटका दूँगी क्योंकि मैंने अभी थोड़े दिन पहले इन्हें वॉश किया था तो ये गंदे नहीं हैं। इसके बाद मैं इसको भी पूछ दूँगी।
ये काफ़ी इनका कलर फेड हो गया है दो से तीन बार वॉश करने के बाद, क्योंकि ये ब्लू कलर के थे और अब बिल्कुल वाइट वाइट लगने लगे हैं, क्योंकि इनके ऊपर कलर होता है, वाइट कलर के ही होते हैं। ये मेरे ससुर को फ़ौज में मिली हुई थी, चार थी ये शायद, तो दो तो फट चुकी हैं और दो ये हैं, ये ये भी कलर बिल्कुल फेड हो चुका है। इनके ऊपर बोलते हैं कि वाइट कलर की होती है, इनके ऊपर कलर किया जाता है। दो थी वो रेड कलर में थी और दो ये ब्लू कलर में थी। और हो चुकी है बस ये जो एक्स्ट्रा सामान है वो मैं लेकर जा रही हूँ बाहर की तरफ। तो दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलना, और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। इसी तरह की और अच्छी अच्छी वीडियो आपको इस चैनल पर देखने को मिलेगी। मैं विलेज से रिलेटेड वीडियो आपको इस चैनल पर दिखाऊंगी ताकि और अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए लेकर आया आ सकूँ, तो आप एक लाइक ज़रूर दे देना। और ये जो बकेट्स <laughs> रह गया था आपको दिखाई दे रहा है, इसमें मेरी बेटी के कपड़े होते हैं, क्योंकि मैं इसमें कपड़े, छोटे बच्चा एक साल की बेबी है तो उसके कपड़े बहुत सारे होते हैं, आप सभी को पता है। और छोटे बच्चों के कपड़े होते हैं इधर उधर बिखरे हुए तो मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते, तो मैं सारे कपड़े इसी में डालकर रख देती हूँ ताकि गंदगी भी नहीं रहे। तो ये तरीका होता है घर को साफ़ सुथरा रखने का, क्योंकि अगर जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो घर में साफ़ सफाई मेंटेन करना बहुत बड़ा काम होता है और बच्चों के साथ तो बहुत मुश्किल काम होता है। तो इस तरह से अगर छोटी-छोटी चीज़ों का हम ध्यान देते हैं तो घर में साफ़ सफाई इजीली से हो सकती है और हमारा टाइम भी बच सकता है। तो अब आ गई हूँ मैं दूसरे कमरे में, जहाँ पर फ्रिज रखा हुआ है और एक और संदूक रखी हुई है। ये संदूक मेरी दीदी की है और इसके ऊपर गूंद के लड्डू हैं, दो तीन दिखाई दे रहे हैं आपको डोलचे। ये सारे गूंद के लड्डू अभी डले थे। सर्दी में गोंद के लड्डू तो हर किसी के डलते हैं, तो उसी में ये सब कुछ डला हुआ है। और एक सामने टंकी दिखाई दे रही है, इसमें हमारा घर का एक्स्ट्रा सामान होता है, जैसे पूरे मंथ का राशन आता है तो डब्बों में डाल देते हैं किचन में, और जो एक्स्ट्रा बच जाता है वो इसी के अंदर डालकर रख देते हैं। तो वो ये था। और ये रेड कलर की एक और मैट मैं अभी आपको बता रही थी, ये वो ही है, ये बिल्कुल न्यू है, अभी फटी नहीं है। और जो फ्रिज के ऊपर भी बिछा रखा है ये भी मेरे ससुर जी ही लेके आए थे, सब कुछ फौज से ही मिले हुए हैं उनको, तो हम ये फ्रिज के ऊपर डाल दिया है इसको। उसके बाद मैं ऊपर की स्लैब की सफाई कर रही हूँ। इस रूम में भी ऊपर स्लैब है तो उसकी सफाई भी कर देती हूँ। वहाँ पर एक्स्ट्रा चीज़ें रखी होती हैं, छोटी मोटी जो चीज़ें होती हैं एक्स्ट्रा, क्योंकि इस रूम में हमारा कोई भी काम नहीं होता। इस रूम में बस फ्रिज रखा हुआ है और ये संदूक रखी हुई है और साइड में मेरी सास की अलमारी है शादी की, तो उसमें मेरी सास के कपड़े रखे हुए हैं। और नीचे एक और आपको एक तो ऊपर दिखाई दे रहा है तो उसमें तो राशन है, और नीचे दिखाई दे रहा है जो चौकी के ऊपर रखी हुई है एक और टंकी कह सकते हैं। तो इसमें हम चीनी रखते हैं क्योंकि जॉइंट फैमिली है तो मंथ में फिफ्टीन के जी चीनी या टेन के जी चीनी आती है तो सारी इसी में डालकर रख देते हैं ताकि इधर उधर नहीं घूमे। इसी तरह से घर को मेंटेन रहता है और चीज़ें चीज़ें होती हैं इधर उधर नहीं होती। तो हम तो ऐसे ही रखते हैं, आप कैसे रखते हैं वो भी कमेंट में ज़रूर बताना। इसके बाद मैं इसकी खिड़की की सफाई कर रही हूँ और इसमें दीमक काफ़ी लगी हुई है। इस खिड़की की मतलब जो चौखटें होती हैं उसमें दीमक लगी गई है और अब इन्हें चेंज करवाएंगे जब काम शुरू होगा घर का तो इसमें इनको भी चेंज करवाना है। तो ये रूम की सफाई हो चुकी है और इस रूम में ही है हमारा मंदिर साइड में। तो मंदिर की सफाई अभी करनी ज़रूरी है क्योंकि मंदिर की सफाई बहुत ज़रूरी होता है। वैसे मैं रेगुलर से ऊपर की सफाई कर देती हूँ और नीचे जो चौकी रखी हुई है उसकी, लेकिन अंदर से जो देवी देवता होते हैं उनके पर भी बहुत ज़्यादा डस्ट लग जाता है। तो ये भी मैं जब घर की डस्टिंग कर अच्छे से जब डीप क्लीनिंग करती हूँ तभी नंबर आता है। तो यहाँ पर मैं दो साफ़ कपड़े लेकर आ गई हूँ जो बिल्कुल साफ़ कभी यूज नहीं किए जाते, वो मेनली। तो दोस्तों इस तरह से मैं मंदिर की सफाई करने के बाद अपनी दीदी वाले कमरे में आ गई थी, जहाँ की मेरी दीदी बड़ी जो जेठानी कह सकते हैं, दीदी कह सकते हैं, क्योंकि मेरी दीदी ही, हम दोनों बहन हैं और एक ही घर में हमारी शादी हुई है। और ज़रूर उनसे भी आपकी मुलाकात करवाऊंगी, मैं पूरी फैमिली को भी आपको दिखाऊंगी। आप मुझे सपोर्ट देना, मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। तो इसी तरह से हमारा दोनों का रूम जो है ना सेम ही है, बट अब मैंने अपना रूम शिफ्ट ऊपर कर लिया है और जो अभी मैं थोड़ी देर पहले सफाई कर रही थी वो रूम और ये रूम दोनों सेम है, एक जैसे ही अलमीरा बनी हुई है। और मेरा भी रूम नीचे ही था पहले, बेड वगैरह सब कुछ नीचे ही डले हुए थे। तो इसके भी यहाँ पर कुछ ट्रॉफी वगैरह रखी हुई है और कुछ इनके तस्वीरें फ़ोटो हैं, तो उनकी सफाई कर रही हूँ। उसके बाद मैं उसको अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। और वो कह रही थी कि बस आप एक बार पूछ दो। उसके बाद उनके कपड़े हैं, उनके दो बच्चे हैं और जिया जी के कपड़े सारे अलमीरे में इधर उधर बच्चे हैं, वो काफ़ी बदतमीज़ हैं, इधर उधर फेंक देते हैं कपड़ों को, तो वो बाद में प्रेस वगैरह कर कर सही कर लेगी। बस मैं उसको पूछ देती हूँ एक साइड से और सभी अलमारी की जो भी स्लैब है उनको पूछ दूँगी और जाले वगैरह जो भी होते हैं उनको उतार दूँगी और ये जो कपड़े होते हैं उनको बाद में वो अपना अच्छे से मेंटेन कर लेगी। तो इस तरह से मैं इस रूम में आ गई हूँ और जैसे मैंने उस रूम को किया था वैसे ही इस रूम को कर लूँगी। बस इस रूम में खिड़की नहीं है तो ये रूम ईजिली से जल्दी से हो जाता है, बट अलमीरा वगैरह वगैरह हैं तो उनके ऊपर से भी क्लीनिंग करनी पड़ेगी। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहना, देखते हैं कैसे कैसे करते हैं। और आज मैं आपको अपने अंदर अंदर की यहाँ की क्लीनिंग दिखा रही हूँ और मैंने बाहर की ऑलमोस्ट एक वीडियो डाल दी है कि मैं कैसे जो आंगन की सफाई करती हूँ। जब आंगन हमें धोना होता है या बाहर आंगन जितना भी मेरा जितना बड़ा घर है उसकी सारी जो डीप क्लीनिंग है वो मैंने दिखा दी है कि हम कैसे पहले धोते हैं फिर कैसे कैसे साफ़ सफाई करते हैं, वो मैंने ऑलमोस्ट वीडियो डाल दी है। अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो आप चेकआउट कर सकते हैं, उस वीडियो पर भी आप प्यार दिखा सकते हैं।
अंदर की साफ़ सफाई करने के बाद मैं सीधे आ गई थी बैठक में, जहाँ पर भी मेरे ससुर जी रहते हैं। तो यहाँ पर दो चारपाई हैं और सोफ़े हैं, तीन जो सोफ़े होते हैं वो यहाँ पर हैं और दो सोफ़े सेट हैं वो जो हॉल है उसमें है। हॉल की मैं वीडियो नहीं बनाई थी, कभी बनाऊंगी जो ज़रूर दिखाऊंगी। और यहाँ पर एक छोटी सी एलईडी लगी हुई है, लेकिन इसको कोई यूज नहीं करता है, ऐसी ही है क्योंकि एलईडी तो काफ़ी बड़ी थी, बयालीस इंच की भी थी और उसको मेरे बेटे ने फोड़ दिया था और उसके बाद हमने छोटी सी ही लगवाई थी और इसको कोई यूज भी नहीं करता है। तो इस तरह से मैं यहाँ की खिड़कियों की सफाई कर रही हूँ। ये मेन रोड पर है बैठक, जो हमारे घर की बिल्कुल बाहर की तरफ है। अब बीच में आंगन वगैरह आ जाता है और उसके बाहर की तरफ एक रूम और ये बैठक है। तो इस बैठक में सबसे ज़्यादा गंदगी यहीं पर आती है और वो रूम है वो बच्चों का है, वो वहाँ पर स्टडी वगैरह करते हैं। वहाँ पर एक बेड डला हुआ है और एक चारपाई और वहाँ पर एक टीवी है जहाँ पर मेरी सास टीवी देखती है। मेरी सास को थोड़ा सा पसंद है टीवी देखना, तो वो टीवी देख लेती हैं। तो यहाँ पर मैं अच्छे से क्लीनिंग कर रही हूँ और मैंने देखो वैसे हम सोफ़े वगैरह की सफाई करते हैं, क्लीनिंग करते हैं, लेकिन इस तरह से जैसे डीप क्लीनिंग होती है तो इनकी गद्दी वगैरह को हटाकर अच्छे से निकाला जाता है, इसमें बहुत ज़्यादा डस्ट निकलता है। तो इस तरह से डीप क्लीनिंग होती है और ये मैंने कर दिया है और इसके बाद मैंने सभी को लगा दिया है और ये मेरी हो गया। इसके बाद मैं लगाने आ गई हूँ पोछा बैठक में। वह अंदर का मैंने पोछा लगा लिया था, साथ साथ ही जैसे ही किया और अंदर का लगाया। उसके बाद मैंने आंगन वगैरह को धोने के बाद अब मैं बैठक की डीप क्लीनिंग करने के बाद यहाँ पर भी पोछा लगा रही हूँ। और पोछा लगाने के बाद आपको दिखाऊंगी कि मेरा घर कितना बड़ा है और कितने बड़े घर में मैंने dusting deep cleaning deep cleaning करने में कम से कम ढाई से तीन घंटे लग जाते हैं। और वैसे नॉर्मली हम होते हैं डेढ़ से दो घंटे तो वैसे भी हमारे लग ही जाते हैं। जब हम अपने घर की साफ़ सफाई करते हैं तो रोज़ का काम होता है ये डेढ़ से दो घंटा घर की साफ़ सफाई में देना और देना भी चाहिए। अगर घर साफ़ सुथरा होता है तो काम करने का मन करता है, अगर घर में इधर उधर सब कुछ बिखरा होता है तो मेरा तो बिल्कुल भी मन नहीं करता। तो आप देख सकते हैं ये था मेरा हॉल जो मैंने आपको नहीं दिखाया था और बच्चों की क्लास आ चुकी है। अभी करीबन साढ़े बारह एक बजे का टाइम हो रहा है और बच्चे क्लास ले रहे हैं। और यहाँ पर हॉल में दो चारपाई डली हुई हैं और दो वाले सोफ़ा और सामने मेरा ट्राईपोड है और ये मेरा वाला कमरा जो सबसे पहले मैंने क्लीनिंग किया था और ये है जोत वाला कमरा, आप देख सकते हैं इसकी भी मैंने क्लीनिंग दिखाई थी। और इसके बाद आप देख सकते हैं बाहर का व्यू, ये है पूरा आंगन, खुला आंगन और यही कपड़े सूखे हुए हैं। आज मैंने कपड़े नहीं धोए थे, कल के ही कुछ कपड़े थे क्योंकि बारिश का मौसम हो रहा है तो कुछ कपड़े सीले रह गए थे, गिल्ले रह गए थे, तो उनको मैंने धूप में डाल दिया। अभी धूप निकल गई थी और आप देख सकते हैं कि आज मैंने कितना ज़्यादा वॉश किया है और उसके बाद पूरे घर को क्लीन किया है। धोने के बाद बाहर के आंगन को पोछा लगाया, उसके बाद वाइपर किया, बहुत ज़्यादा टाइम लग गया था। तो आज की इस वीडियो में इतना ही था। होप you आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दे देना। Thank you for watching our video.